जोब सम्मन्दी अपडेट पाने देगे आप जागरती योटीब चेनल को सब्सक्राइब करें वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें दोस्ता के साथ शेयर करें साथियो ओडिशा स्टाब सेलेक्शन कमिशन कर्वचारी चाएल आयोग ने नई भरती करने के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है जिसमें मैं आपको सॉल्ट में जानकारी दूँगा जैसे age limit क्या होनी चाहिए, educational qualification क्या होनी चाहिए, selection process क्या है और आविदन कैसे कर सकते हैं शुरू करने से पहले मैं आपको बता दू यदि आप रोजाना नई जब की जानकारी पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को subscribe कर डीजिए तो आई शुरू करते हैं पद का नाम है Blocked Social Security Officer और Textile Inspector पदों की कुल संख्या 169 है 159 और सेच्छिक क्योग गिता है किसी बानिता प्राप्त संस्थान से ग्रेजिशन या उसकी संकच आयू सीमा इसमें उम्मीदवार की नेंतम आयू 21 वर्स और अधिक्तम आयू 32 वर्स होनी चाहिए आविदन का शुल्क जनरल उम्मीदवार को 100 रुपई जमा करने होगी और SSC या STPWD बरके उम्मीदवार को कोई भी शुल्क नहीं देना होगा आविदन करने की अंतिमति थी 8 दिसंबर 2017 है चैन प्रक्रिया ब्लोक सोसल सेकुरिटी अफिसर और टेक्स्टाइल इंस्पेक्टर तोनों भरतियों के लिए सेलेक्शन के लिए लिखित परिक्षा आयू जित की जाएगी आविदन कैसे करें? आविदन करने के लिए इच्छ कुम्मीदवार OSSC औरिशा स्टाप सेलेक्शन कमिशन की वेबसाइट www.odishassc.in पर ओनलाइन आविदन कर सकते हैं आविदन करने से पहले आयू की वेबसाइट पर जाकर के पूरा नोटिफिकेशन ध्यान से पढ़ें और उसके बाद ही आविदन करें इसे अधिक जानकारी के लिए आयू की वेबसाइट पर फुल नोटिफिकेशन देख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में भी मैं लिंक दे दूंगा जिसमें आप डारेक्ट नोटिफिकेशन को देख सकते हैं धन्यवाद